अब कल से मुझे इतना तंग कर रहे हैं लड़के को हद से ज़्यादा कह रहे हैं घर में घुस के मारेंगे।
हेलो तेरी बहन की चूत रंडी के कैसे गाली दे रहा है बहन के मैंने भी ट्यूशन में हम। चार बजे आऊँगा तेरे सस्सी गार्डन में और तेरी बहन चूत के जाऊँगा मिलियो तू आया ना।
और मैसेज में लिखा हुआ है, तेरा गेम बजने वाला है बस। सरे आम धमकी दी जा रही है सोशल मीडिया के माध्यम से। लाठी डंडों से चाकू से वार किए गए थे।
डंडे थे बेल्टें थी स्कूल की निकाल के बेल्टों से मारा।
भैया हमारे बच्चों पे झूठा आरोप लग रहा है कि हमारे बच्चे तो खड़े थे वहाँ से पार्क से वो तो हजारियों बच्चे गए थे। उसका मतलब ये थोड़ी ना कि हमारा बच्चा ही है।
हर माँ बाप का एक सपना होता है कि वो अपने बच्चों को अच्छी से अच्छी शिक्षा दे सके, जिसको लेकर माता और पिता दिन रात मेहनत करते हैं, खून और पसीने से रोज़ी रोटी कमाते हैं और अपने बच्चों को अच्छी से अच्छी शिक्षा देने की कोशिश करते हैं। इसी के चलते सबकी कोशिश यही रहती है कि अपने बच्चों को विद्यालय भेजें, वहाँ पर वो शिक्षा हासिल कर सके और ज़िंदगी में एक अच्छा मुकाम हासिल करे। परंतु क्या कोई अभिभावक ये सोचता होगा कि जब उसके बच्चे को स्कूल भेजा जा रहा है तो वो वापसी लौटते हुए खून से सना हुआ आए? जी नहीं। नमस्कार, मेरा नाम है आयुष शर्मा और आप मेरे साथ देख रहे हैं Swaraj Media Network. इस वक्त हम मौजूद हैं mayur vihar phase 2 के सर्वोदय बाल विद्यालय के सामने, जहां पर दिल दहला देने वाला एक ऐसा मामला सामने आया है जिसको अगर आप सुनेंगे तो आप भी अपने बच्चों की चिंता को लेकर सतर्क हो जाएंगे। बताया ये जा रहा है कि कुछ और चार से पांच बच्चे जब स्कूल से बाहर निकले, अपना इंग्लिश का उनका एग्ज़ाम था कल शनिवार के दिन, वो जब यहाँ से बाहर निकले तो उनके ऊपर कुछ छात्रों ने घात लगाकर हमला किया। सूत्रों के हवाले से ये खबर हमारे सामने आई है कि लाठी, डंडे और चाकू के साथ वो लोग इन बच्चों का इंतज़ार कर रहे थे कि जैसे ही ये बच्चे बाहर निकले इनके ऊपर हमला कर दिया जाए। उनको पहले लाठी डंडों से पीटने की कोशिश की गई, इनके बीच में हाथापाई हुई। जैसा कि cctv footage के आधार पर दिल्ली पुलिस द्वारा बताया ये जा रहा है कि इनके बीच में किसी चीज़ को लेकर हाथापाई हुई। उसके बाद जब उन छात्रों ने यहाँ से भागने की कोशिश करी तो उनको चाकू से गोदा गया। जी हाँ, उनके ऊपर चाकू से वार किया गया। यहाँ आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि ये पूरा ये स्कूल है जिसका यहाँ पर बोर्ड का सेंटर पड़ा था, इंग्लिश का एग्ज़ाम हुआ था कल यहाँ पर। और अब मैं आपको अपनी बाई ओर दिखाना चाहूँगा कि ये पूरा पार्क है। इस स्कूल में अंदर आने के लिए पूरा पार्क आपको जहाँ तक आप देख सकते हैं पूरा पार्क पार करके आना पड़ता है। और इसके साथ साथ जब हम इस रास्ते से आ रहे थे, हम अभी अपना कैमरा वहाँ पर ले जाकर आपको दोबारा दिखाएंगे कि किस प्रकार से पूरे फुटपाथ पर खून के गहरे निशान बने हुए हैं। बच्चों ने अपनी जान बचाने के लिए यहाँ से भागने की कोशिश करी, उनके कपड़े पूरे खून से लथपथ हो चुके थे, उनके पैरों में, हाथों में हर तरफ खून लग चुका था, जिसकी वजह से पूरे फुटपाथ पर खून के निशान बन गए। उसके अलावा एक बेंच के ऊपर बच्चे ने बैठने की कोशिश करी, जब वो बिल्कुल उसकी कहेंगे कि हम हालत ख़राब हो चुकी थी, वो बेंच के ऊपर बैठा और वो पूरा का पूरा बेंच भी अभी हम आपको उधर ही लेकर चलेंगे और दिखाएँगे किस प्रकार से वो पूरा बेंच खून से सना हुआ है। इसी बीच कुछ ऐसे छात्र भी हैं जो स्कूल से सिर्फ परीक्षा देकर निकल रहे थे और उनको केवल शक के आधार पर पुलिस ने अरेस्ट कर लिया। वो सभी लोग इस वक्त थाने में मौजूद हैं। उन वो कम से कम 10 से 12 बच्चे होंगे जिनको पुलिस ने केवल शक के आधार पर थाने में बिठा रखा है कई घंटों से, और उसको लेकर जो उन बच्चों के अभिभावक हैं, उनके पिता हैं, उनकी माताएं हैं, वो बहुत चिंतित हैं। उनसे हम बात करेंगे और जानेंगे कि पूरा वाक्य उस वक्त क्या हुआ था और आखिर क्यों जिन जो बच्चे मासूम हैं उनको थाने में इतनी देर तक बिठा के रखा गया है। अभिभावकों द्वारा ये बताया जा रहा है कि वहाँ पर उन बच्चों के बीच में कुछ हाथापाई हुई, जो लोग उन्हें मारने के लिए वहाँ पे तैयार बैठे थे, पहले उन पर लाठी डंडों से वार किया। उसके बाद जब उन बच्चों ने अपनी जान बचाने के लिए भागने की कोशिश करी तो उनके ऊपर चाकू से वार कर दिए गए। मैं आपको दिखाना चाहूँगा, अपने कैमरामैन से कहूँगा नीचे दिखाएं कि पूरे फुटपाथ पर यहाँ खून का निशान है। दूर दूर तक आप देख सकते हैं। इधर चौक से पुलिस ने एरो बनाकर मार्किंग भी की हुई है, यहाँ पर आप देख पाएंगे। और इधर आप देख पाएंगे कि पूरा पैर का एक निशान इधर बना हुआ है और ऐसे सैकड़ों निशान पूरे फुटपाथ पर बने हुए हैं। आप यहाँ आगे देख सकते हैं कि जैसे जैसे हम आगे बढ़ रहे हैं पैरों के निशान बनते नज़र आ रहे हैं। कितना गहरा यहाँ पर ये पूरा फुटप्रिंट आप देख पाएंगे, पूरा एक निशान, जिससे पता चलता है कि कितनी फ्रीक्वेंटली ब्लड लॉस हो रहा था उस बच्चे के शरीर से, उसने कितनी मशक्क़त करी होगी यहाँ से भागने की, कितना उसका खून निकला हुआ है। आप देख सकते हैं कि हर निशान जो है वो आगे बढ़ते बढ़ते गहरा होता जा रहा है, जिससे जिसकी गहराई कम होनी चाहिए थी वो और गहरा हो रहा है, जिससे ये पता चल रहा है कि उसका खून लगातार तेज़ी से निकलता जा रहा था। पूरे पूरे पैर के निशान हम देख पाएंगे कि जो स्कूल से बच्चा निकलता है वो अक्सर जूते पहने होते हैं, परंतु लड़ाई के बीच में ऐसा हो सकता है कि जूते उतर गए हों। और आप ये देख सकते हैं कि यहाँ पर रगड़ लगने का निशान है कि यहाँ से जब बच्चा भागा तो वो अपना शरीर घसीट रहा था, उसको इतनी हम बता सकते तकलीफ़ हो रही होगी जब यहाँ से निकल रहा, हम सोच भी नहीं पा रहे। एक हृदय को कपा देने, हृदय में कंपन पैदा करने वाला एक ये दृश्य है। इतना खून यहाँ पर पूरे फुटपाथ पर बना हुआ है, आप देख सकते हैं रगड़ लगने के निशान है, जैसे किसी ने घसीटने की कोशिश की हो और वो बच्चा यहाँ से भाग रहा हो। यहाँ आप देख पाएंगे कि आगे की तरफ को एक पेन गिरा हुआ है जो इसी हाथापाई में, इसी लड़ाई के बीच उस बच्चे से गिर गया हो जिसने जो यहाँ पर एग्ज़ाम देने आया हुआ था। ऐसे ही ये निशान पूरे फुटपाथ पर आगे तक बने हुए नज़र आ रहे हैं। यहाँ पर इस प्रकार से इन निशानों को देखकर हृदय में एक दुख का भाव आता है उन बच्चों को लेकर जिनके ऊपर ऐसे हमला किया गया। उनके अभिभावकों के मन में क्या बीत रही होगी जिन्होंने अपने बच्चे को स्कूल में पढ़ने के लिए भेजा और उसके बाद इतने बुरी तरीके से उनको चाकू से गोद कर घायल कर दिया जाता है। हम आपको बता दें कि कुल चार बच्चे थे जिनके ऊपर ऐसे हमला किया गया। चारों को तुरंत पुलिस ने अस्पताल में भर्ती कराया और उसमें से एक बच्चा अभी भी ज़िंदगी और मौत के बीच जंग लड़ रहा है। हृदय में संवेदना होती है उन माता और पिता के लिए जिनका बच्चा इस स्थिति में उनके सामने लेटा हुआ हो, जिसके ज़िंदगी और मौत का सवाल बन कर रह गया हो सब कुछ। आप देख पाएंगे पूरे फुटपाथ पर जहाँ तक नज़र जा रही है, आप पीछे देख, जहाँ तक फुटपाथ चल रहा है वहाँ तक ऐसे खून के निशान हम देख पाएंगे। हम आपको उस बेंच की ओर भी लेकर चलेंगे जहाँ पर वो बच्चा बैठा था और वो पूरा बेंच किस प्रकार से खून से सना हुआ है। ये आप मेरी बाई ओर देख पाएंगे कि वो निशान इधर पैरों के इधर बेंच की ओर चलकर आते हैं और ये बेंच इधर आप देख सकते हैं कि पूरा खून से इस वक्त सना हुआ है। यहाँ पर वो बच्चा, ऐसी आशंका जताई जा रही है कि इधर वो बैठा था जब उसको चाकू लगा, कितने दर्द में वो बच्चा होगा और कितनी हिम्मत उसमें रही होगी कि अपनी जान बचाने के लिए वो वहाँ से भागता हुआ यहाँ तक आया। और ये पूरा इधर आप देख पाएंगे पूरा बेंच सना हुआ है, कितना ज़्यादा खून निकला था उस बच्चे का वो हम देख पा रहे हैं। यहाँ पर पूरे गहरे निशान पैरों के आगे भी चलते जा रहे हैं। यहाँ आप देख पाएंगे कि वो पार्क ख़त्म हो गया है और इस पार्क के ख़त्म होने पर वहाँ पर पैरों के निशान बाहर निकलते हुए नज़र आते हैं। जो बच्चे ने अपनी जान बचाकर भागने की कोशिश यहाँ से करी थी वो हम इस दृश्य के द्वारा देख पा रहे हैं। ये हम आपको बता दें कि पुलिस ने शक के आधार पर कई बच्चों को हिरासत में लिया है, जिसमें से कई बच्चों के अभिभावक हमारे साथ मौजूद हैं, जिनका ये कहना है कि उनके बच्चों का इस चीज़ में जो ये झड़प हुई, खूनी झड़प, इसमें उनका कोई भी अपराध नहीं है, कोई भी लेना देना नहीं है और उनको केवल शक के आधार पर ही कई घंटों से पुलिस वालों ने पांडव नगर थाने के अंदर बिठाया हुआ है। मैडम, क्या वाक्य है पूरा?
भैया हमारे बच्चे तो पेपर देने गए थे, पेपर दे के घर आए। उन्होंने हमें तो सुबह जब पुलिस आई तो उन्होंने बताया कि ऐसे लड़ाई वड़ाई हो गई है। तो हमारे बच्चों का उसमें कोई हाथ नहीं, कोई दूर दूर तक वो नहीं है, क्योंकि जो भैया जिसने किया उसे सजा दो ना, जो बिगर करे उन्हें क्यों सजा दे रहे हो? सुबह दस बजे से हमारे बच्चे भूखे प्यासे बैठाए हुए हैं घर में।
और आ, जो आपके बच्चे हैं वो इस खूनी झड़प में शामिल नहीं थे, ऐसा आज सिर्फ केवल आरोप लग रहा है लोगों।
नहीं, हमारे भैया हमारे बच्चों पे झूठा आरोप लग रहा है कि हमारे बच्चे तो खड़े ही थे वहाँ से पार्क से, वो तो हजारियों बच्चे गए थे। उसका मतलब ये थोड़ी ना कि हमारा बच्चा ही है। भैया हमारे बच्चे निर्दोष हैं, हमारे बच्चों को छोड़ दें बस।
तो जब पुलिस वाले उनको उठाकर लेकर जा रहे थे तो कोई रीज़न नहीं मांगा आप लोगों ने कैसे लेकर जा रहे हो बिना किसी सबूत के?
नहीं, हमारा बच्चा सो के उठा था और हमने उनसे पूछा तो उन्होंने कहा कि बस थाने में आ जाओ। उन्होंने हमें और कुछ नहीं बोला।
आपका भी बच्चा मैडम ऐसे ही उन्होंने अरेस्ट किया हुआ है?
हाँ जी। बच्चा है हाँ टेंथ क्लास का पेपर था वो लास्ट पेपर था हमारे बच्चे का। और वो कह रहा मम्मी लड़ाई हो रही थी मैं वहाँ पर खड़ा ही था बस सिर्फ। खड़े के उसमें वो दू, दूसरा कोई दोस्त आया वो सुबह दस बजे से यहाँ पर है। ना तो उसने चाय पी ना पानी पिया कुछ भी नहीं पिया हुआ। और हम मना कर रहे थे कि हम लेके मत जाओ कह रहे नहीं हम लेके जा रहे हैं आप आ जाओ। वो उसको स्कूल वो वाली पुलिस वैन में उठा बिठा के ले गए हैं।
कब से बिठाया हुआ मैडम ऐसे ही?
दस बजे से बिठा रखा है अब वो चार बज गए हैं। और हमें कोई कुछ नहीं बता रहे कि क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे। कह रहे हैं कि जिन्होंने मारा है ना हम उनकी तलाश दे रहे हैं और उनको पकड़ रहे हैं धर पकड़ कर रहे हैं।
मिलने भी नहीं दे रहे वो तो।
अभी तक कोई एक भी पकड़ा गया मैम उन लोगों में से?
हाँ मेरा बच्चा अभी पेपर देने आया था और लड़ाई में कोई मतलब ना उसका बेफालतू में नाम ले रखा है और सुबह दस बजे से लेके आ गए।
तो जो लोग लड़ाई में मतलब शामिल थे उनमें से कोई अभी तक पकड़ा गया हो, कुछ ऐसा बताया पुलिस ने?
पता नहीं हमें तो कुछ बताया नहीं अभी तक।
कुछ बताया कब तक छोड़ेंगे बच्चों को?
कह रहे जब तक हाँ ये बताया जब तक हमारा बच्चा नहीं मिलेगा तब तक तब तक वो अंदर ही रहेंगे।
अभी।
जब तक जिन्होंने चाकू मारा है वो नहीं अरेस्ट होंगे तब तक तुम्हारे बच्चों को भी नहीं छोड़ेंगे।
तो आपने कहा नहीं कि अगर उसमें एक महीना लग गया तो क्या एक महीने बच्चों को बिठा के रखेंगे?
कह रहे हैं अब पता नहीं कब तक छोड़ेंगे जब तक वो मिलेगा नहीं तलाश जारी है तलाश जारी है।
हमारे साथ इस वक्त एक बच्चे की माता मौजूद है जिसके ऊपर चाकू से जानलेवा हमला करने की कोशिश कल करी गई थी। जैसा कि हमने आपको बताया जो खूनी झड़प छात्रों के बीच में हुई। मैडम क्या वाकया हुआ था पूरा, आपके बेटे ने क्या बताया?
बताया कि मम्मी मेरे संग में लड़कियाँ निकल के जा रही थी तो उन्हें छेड़ रहे थे, चॉकलेट दे रहे थे। वो लड़की ने चॉकलेट फेंक दी, फेंक के इसके साथ चल दी वो लड़की। उसी बात पे इसे पार्क में खींच के ले गई और खूब मारा पीटी करी है। तो लड़कियों ने बचा के इसे घर पे लेके आई हैं। अब कल से मुझे इतना तंग कर रहे हैं लड़के को हद से ज़्यादा, कह रहे हैं घर में घुस के मारेंगे।
वो लड़के कौन थे? इसी स्कूल के पढ़ने वाले थे?
इसके नहीं है, सेंटर पड़ा है बाहर के स्कूलों का।
अच्छा अच्छा।
हाँ वहाँ के हैं ये लड़के।
कोई जान पहचान थी इनमें आपस में पहले से कभी जानते हो?
कभी नहीं जाना, इसके स्कूल के हैं ही नहीं वो लड़के।
अच्छा, वो लड़कियां कौन थी वो जिन जिनके ऊपर ये ऐसे कमेंट्स पास कर रहे थे?
हाँ। में पढ़ती हैं लड़कियाँ, इसकी क्लास में पढ़ती हैं वो दसवीं में। वो जानते हैं, उनका घर जानते हैं। वो तो फ़र्स्ट क्लास से ही संग में पढ़ती आ रही हैं।
तो कैसे हमला किया गया? बताया जा रहा है लाठी डंडों से, चाकू से वार किए गए थे।
डंडे थे, बेल्टें थी स्कूल की, निकाल के बेल्टों से मारा। और क्या, बहुत मार। नहीं ना ना मेरे अंदर नहीं है,
और तो इसके इसके बाद फिर क्या उन्हें अस्पताल ले जाया गया? क्या कैसे इलाज किया गया?
नहीं गया हॉस्पिटल में। कुकरेजा हमारा पास में ही है, उसमें छोटी मोटी दिल, दिला के दवाई घर पे ही ले आई थी मैं। मैंने कि कलेश का बच्चा है, स्कूल का डरा हुआ है, रात भर नहीं सोया है। अब दिन निकलती फिर मैसेज चालू कर दिए
कहाँ पर मैसेज भेजे जा रहे हैं धमकी भरे?
इंस्टा पे, इंस्टा हाँ, तरह तरह के मुझसे भेजे फोटो हैं उन लड़कों के इसमें।
इंस्टाग्राम पे। अच्छा, मैम एक बार हम वो मैसेज देखना चाहेंगे जो मैसेज भेजे जा रहे हैं। मैं अपने कैमरामैन से कहूँगा कि ये आपको दिखाएं जूम करके। ये इस आईडी से आप ये आईडी देख पा रहे हैं, आप देख सकते हैं कि इस आईडी से अभद्र भाषा वाले मैसेज उस बच्चे को किए जा रहे हैं। कल जिस पर चाकू से वार किया गया, लाठी डंडों और बेल्टों से मारा गया। मैं आपको ऑडियो सुनाना चाहूँगा कि कितने गंदी गाली गलोच इन छात्रों द्वारा यहाँ पर की जा रही है।
हेलो तेरी बहन की चूत रंडी के कैसे गाली दे रहा है बहन के लंड भी ट्यूशन में हम। त्रिलोकपुरी में आके दिखा दे बहन की चूत तेरी गांड में लंड डाल के ना तेरे ओए गस्ती के बच्चे तेरी बहन की चूत में घुस जाऊँगा बहन के लंड चूत का भोसड़ा बना दूँगा रंडी के। ओ रंडी के तेरी बहन चोद दूँगा बाहर मिल जाए बहन के लंड तेरी बहन में डाल दूँगा लंड।
तो आपने देखा किस प्रकार से अभद्र मैसेज ये 14-15 साल के एक बच्चे को किए जा रहे हैं जो 10वीं की परीक्षा देकर बाहर निकला था, उसके साथ उसके ऊपर ऐसे जानलेवा हमला किया गया, लाठी डंडों से और चाकू से गोद कर इतने भयंकर तरीके से हमला किया गया था। उसके बाद भी जब वो बच्चा बच जाता है, अपने घर चला जाता है, उसके बाद ऐसी अभद्र भाषा में मैसेज किए जाते हैं, जान से मारने की धमकी दी जाती है और बहुत ही गंदी गाली गलोच करी जाती है उस बच्चे के साथ। मैम ये जो इंस्टाग्राम आईडी है ये किस व्यक्ति की है, आप जानती हैं इन्हें?
हम तो भैया किसी को नहीं जानते, ये अलग अलग आईडी से उसे मैसेज किए जा रहे हैं।
तो इनकी आईडी उन्हें मिली कैसे?
उसका पब्लिक अकाउंट है ना, तो इस वजह से नाम पता होगा, उस वजह देख कर निकाल लिए उन्होंने।
इसके अलावा और किसी आईडी से भी मैसेज आए हैं मैम?
इस आईडी से आ रहे हैं।
ये लड़का देखो ना कितनी उम्र का है, देखो।
आप ये देख सकते हैं कि एक मैसेज और दूसरी आईडी से आया हुआ है। ये यूज़र नेम है इंस्टाग्राम का जो आप देख पा रहे हैं। वे देख पा रहे हैं कि एक और इंस्टाग्राम आईडी से मैसेज आया हुआ है, यही यूज़र नेम है जो आप देख सकते हैं और मैसेज में लिखा हुआ है तेरा गेम बजने वाला है बस। अब सरे आम धमकी दी जा रही है सोशल मीडिया के माध्यम से, जान से मारने की धमकी या किसी भी प्रकार की धमकी ये दी जा रही है। पहले हमला किया गया और हमला करने के बाद इस प्रकार से धमकी देना ये अपने आप में ही दिखाता है कि पुलिस का और प्रशासन का कितना खौफ इन लोगों के मन में है, वो पता चल रहा है किस प्रकार से ये लोग बेपरवाह होकर खुले आम धमकी दे रहे हैं सोशल मीडिया के माध्यम से अलग अलग आईडी बनाकर। मैम और कोई आईडी भी है जिसे धमकी आई हो?
हाँ जी भाई, भैया ये mayur vihar phase one pocket four school है ना, वहाँ पर ये हुआ था मेरे भाई के साथ, चिल्ला गाँव।
इन सभी ऑडियो चैट्स को हमने बहुत ध्यान से सुना और इसमें एक ऑडियो चैट ऐसी मिली है जिसमें उसी बच्चे के ऊपर दोबारा धमकी, उसी बच्चे को दोबारा धमकी दी जा रही है जानलेवा हमला करने की। मैं आप लोगों को सुनाना चाहूँगा ये वाली वीडियो।
चार बजे आऊँगा तेरे सस्ती गार्डन में और तेरी बहन चोत के जाऊँगा मिलिए तू कहाँ है ना?
एक बार दोबारा मैं ये ऑडियो आपको प्ले करके सुनाना चाहता हूँ।
चार बजे आऊँगा तेरे सस्सी गार्डन में और तेरी बहन चोत के जाऊँगा मिलिए तू कहाँ है ना?
आप तो आपने देखा किस प्रकार से चार बजे दोबारा से उसे मारने की धमकी दी गई है। इतने इन लोगों के हौसले बढ़ चुके हैं, पुलिस केस होने के बावजूद भी प्रशासन का इन लोगों के मन में बिल्कुल खौफ खत्म हो चुका है। सीधा सीधा सवालिया निशान पुलिस के ऊपर भी खड़ा होता है कि कैसे इन बच्चों के हौसले इतने बुलंद हो गए जो जानलेवा हमला करने के बाद दोबारा से ही ऐसा हमला करने की धमकी दे सकते हैं।